हाँ तो मेरी प्यारी आपियो, अब मेरी पहेली कौन बूझेगा?
हाँ तो मेरे छोटे भाई जरा पूछो तो सही, कौन सी पहेली है?
जूं जूं आगे कदम बढ़ा जाए, पीछे निशान भी मिटा जाए। नंबर एक कश्ती, नंबर दो गाड़ी।
आपी आपी इसका जवाब मैं दूंगी, मैं दूंगी। अच्छा अच्छा, तुम ही जवाब दे दो इसका। आपी इसका जवाब तो मुझे कश्ती लगता है, क्योंकि कश्ती पानी पे चलती है और पीछे से निशान ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि गाड़ी तो अपने निशान छोड़ती है, इसलिए मुझे तो कश्ती ही लगता है। बहुत अच्छे प्यारी आपी, आपने बिल्कुल सही जवाब दिया है। अच्छा तो प्यारे आपी, मैं भी एक पहेली डालना चाहता हूँ।
हाँ छोटे प्यारे भाई, ज़रूर ज़रूर, आपके भी जहन का पता चलता है।
अच्छा तो मेरे बहन भाइयों बताओ, एक शय है जब भी हाथ में आए पानी पी पी घुलती जाए। नंबर एक नमक, नंबर दो साबुन की टिकिया। ओहो, देखो तो हमारे छोटे मुन्ने ने कितनी प्यारी पहेली बुझाई।
अच्छा तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, इसका जवाब मैं दूंगा। मुझे तो लगता है ये नमक है, क्योंकि नमक ही घिल घुल मिल जाता है और साबुन की टिकिया नहीं घुलती। <laughs> मुझे तो पता है।
आप तो सब बड़े हैं मुझसे, आप ज्यादा पहेलियां बूझ लेते हैं, बहुत अच्छा लगा। अच्छा तो मेरे प्यारे भाइयों ये बताओ कि वो क्या चीज़ है, ना खाता है ना पीता है, बातें कर कर जीता है। नंबर एक फोन, नंबर दो रेडियो।
प्यारी आपी प्यारी आपी, इसका जवाब तो मैं दूंगा। मुझे तो फ़ोन लगता है, टेलीफोन, जिससे वो बातें करता है इधर की उधर, और रेडियो तो सिर्फ सुनाता है।
अच्छा तो अब मैं पूछूंगी अपने प्यारे बहन भाइयों से, अच्छा वो क्या चीज़ है, ना हाथ है ना पाँव है, फिर भी चलता है यहाँ कभी वहाँ। नंबर एक धूप, नंबर दो अंधेरा। इसका जवाब मैं दूंगा, मैं दूंगा, मैं दूंगा। हाँ हाँ मेरे छोटे प्यारे भाई, आप जवाब दो जल्दी से। <laughs> मेरे प्यारे भाइयों मुझे लगता है कि अंधेरा होगा, क्योंकि धूप आते ही अंधेरा भाग जाता है, जैसे ही धूप खत्म होती है तो अंधेरा फिर वापस आ जाता है। <laughs> मेरा जवाब मुझे लगता है सही है।
वाह,
बिल्कुल बिल्कुल मेरे छोटे भाई, बहुत प्यारा जवाब दिया और अच्छे से समझाया। <laughs> जीते रहो। अच्छा तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, हमको भी ऐसे ही एक दूसरे से घुल मिल के रहना चाहिए, जिससे हमें प्यार मोहब्बत बढ़ती है। ऐसे सवाल जवाब से एक दूसरे की कॉमन सेंस का पता चलता है। बहुत अच्छा लगा मेरे छोटे बहन भाइयों, ऐसे ही हमको मिलजुल के रहना है। बहुत खूब,
बहुत शुक्रिया, शुक्रिया।
हमारे शुक्रिया मुन्नो, बहुत अच्छा लगा आपने हमारी वीडियो देखी। अगर अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। बहुत शुक्रिया। <laughs>